दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अमारे चैनल में इस वीडियो के अंदर अब यहां लूशेंट समानने ग्यान इस से रिलेटेट जो है इंपोर्टेंट 40 प्लस कोश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एक चांसे रेल बे गुरूप डी एससी यूपी पुलिस लेखपाल और आने वाले सभी परतियोगिता परिक्षक लिए यह काफी इंपोर्टेंट है तो दोस्तों आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्तिक देखिए चैनल पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानि जो घंटी का निशाने इसे अन करते हैं और यह टोटल जो है 40 प्लस कोश्चन है आप इन मैंसे कितने कोश्चन सही कर पाते हैं अपना स्कूर कमेंड बक्स में लगा सकते हैं तो चले शुरू करते हैं देखिए यहाँ पर हमारा पहला कोश्चन दिया गया है निमनलेखित मैंसे कौन सा एक है इंटरनेट बराउज नहीं है है तो देखिए करेक्ट आशर ऑप्रस्चस यह होजाáveis पन्डा पांडा अपली केशन जो है यह इंटरनेट बराउजन नहीं है पांडा अपली केशन की बात करें तो यह की थौर्ड पर्टी ये पेश्चट यह पन्दा अपली केशन का उपियोग ज़ो है ऑन आफ अभी बरतमान में कुछ प्रचलित वेब बराउजर यहां पर हमने लिखे हैं, पहला है इंटरनेट एक्सप्लोर यह माइक्रोसफ्ट कॉर्प्रेशन द्वारा बिक्सित वेब बराउजर है, दूसरा है मोजिला फायर फॉक्स, इस वेब बराउजर का प्रियोग है, विंडो प्रचलित वेब बराउजर है, जो यहां से एक्जाम में कुछन पुछे ही जाते हैं, आपको पता होना चाहिए, कुछन नमबर टू है, डॉर्च लाइट और वाहन की हेड़ लाइटों है, प्रकास का सक्तिसालिस समनांतर किरण पुंज, उत्पन करने के लिए समान तक कि परकार के दरपण का उपियोग किया जाता है, तो देखें इसमें जो है, यह ओतल दरपण का उपियोग किया जाता है, इसके अलावा ओतल दरपण का उपियोग किया जाता है, इसके अलावा ओतल दरपण का उपियोग जहां किया जाता है, वो यहां पर हमने लिखे है, पह के परकास को केंदृत करने में है में हजामत बनाने में यह हजामत बनाने वाले दरपन के रूप में इसका उप्योग किया जाता परवर्थो दूरबिण में औ्ल दरपन का उप्योंग किया जाता है क्शोन नमबर फर्ड भारत की står स्ववाध सि उपगरभा प्रछेपवन यान का ना नाम बताएं तो देखिए इसयान मांदक में च्रीए कश्शलर का ओप्रेटिक डास का एक उधारण है तो कम्प्यूटर का अप्रेटिंग सिस्टम जो है सिस्टम सफ्ट्वेर का उधाराण है करेक्ट आंसर B हो जाएगा कुशन नमबर 5 है चांदिक किस पदार्थ के साथ अभी क्रिया करने पर काली पड़ जाती है तो ये गंधक के साथ अभी क्रिया करने पर काली पड़ जाती है अप्सन डी करेक्ट हो जाएगा कुशन नमबर 6 है निमनलेखित में से कौन से गुण सुत्र लड़की के जनम के कारक होता है तो लड़की के लिए जो है डबल एक्स गुण सुत्र उतरदाई होता है ठीक है जबकि लड़का की बात करें तो लड़के के लिए जो गुण सुत्र उतरदाई होता है वो होता है एक सुआई ठीक है और लिंग निर्धारन किस पर निर्भर करता है तो पूरुसों के गुण सुत्र पर ठीक है पूरुसों के गुण सुत्र पर जो है लिंग निर्धारन निर्भर करता है मानव जाते में तेश जोड़ी अर्थात 46 गुण सुत्र होते हैं आपको पता होना चाहिए मानव जाते में तेश जोड़ी में तेश होते हैं और इस तरह से 46 गुण सुत्र होते हैं निमने लेखित में से कौन सा एक कॉम्प्यूट और वीडियो कार्ड तीनों क्या है कॉंप्योटर के आंत्रिक हीसा है पसो के इन में से किस फाइलम में उनके पैर जुड़े होते हैं तो अर्थोपोड़ा के जुड़े होते हैं अप्सन डी करेक्ट है आएगा चंद्रमा के लिए भारत के पहले अंत्रिक्षियान है मीशन चंद्रियान फर्ष्ट को डैस द्वारा सफलता पुर्वक परछेपित किया गया था तो चंद्रियान फर्ष्ट को किसके द्वारा सफलता पुर्वक परछेपित किया गया था पी एसलवी सी एलबेन के द्वारा याद रखना है PSLV C11 के द्वारा चंद्रमा के लिए भारत के पहले अंत्रिक्ष्यान चंद्रियान फर्स्ट को परछेपित किया गया था करेक्ट आंसर ही हो जाएगा कुछिन नम्बर दौस है इनमें से कौन सा एक ताम राइसक है तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा मैला काइ फार आइक ताम राइसक है इसके अलावा यहां पर आइरन के कुछ महतपूर्ण राइसक नाम लिखे है आइरन के महतपूर्ण राइसक है हेमेट आइटे, लीमोन आइडे, मैगनेट आइटे, जिसे लेडे स्टून भी बोला जाता है, सीडे राइट और आइरन पाइराइट, यह सभी क्या है, आइरन के अयस्क है निमने लेखित में से कौन सा अंटार्टिका में इस्तित भारतिया नुसंधान केंदर नहीं है, तो करेक्ट आंसर डी उचाएगा, दचिड यम उनोत्री, जो अंटार्टिका में इस्तित भारतिया नुसंधान केंदर नहीं है, E300 का समाने नाम बताईए E300 का समाने नाम क्या है विटामिन C B आंसर हो जाएगा इसके अलावा यहाँ पर हमने विटामिन और उनके रासाइनिक नाम लिखे है विटामिन A की बात करने हैं तो इसके रासाइनिक नाम जो है रेटिनोल है विटामिन B1, थाइमिन, विटामिन C, स्कर्बी कमल, विटामिन K, फिलो क्यून, विटामिन B9, फॉलिक एसीड, विटामिन B7, बायोटीन किस संधी पर हस्ताक्षर के बाद है, यूरोपिय समुदाय को यूरोपिय संग के रूप में जाना जाने लगा भारत में संपर्दायक निर्वाचन के जनक किसे कहा जाता है तो देखें ये कहा जाता है लॉर्ड मिंटो दूतिय को, लॉर्ड मिंटो दूतिय को कहा जाता है भारत के किरेशी और किसान कल्याण मंत्राले ने प्रतिवर्स डैस को राष्टिया महिला किसान दिवस मनाने की घुंसड़ा की है भारत के क्रेसियम किसान कल्यान मंत्राले ने प्रती वर्स डैस को राष्टिया महिला किसान दिवस मनाने की घुंशड़ा की है तो ये प्रती वर्स जो है 15 अक्टूबर को मनाने की घुंशड़ा की है अप्सन ये करेक्ट हो जायेगा भारतिय संबिधान के भागचार का अनुशेद 43 भी डैस से संबंधित है तो भागचार का 43 भी किसे संबंधित है सवाकारे समीतियों संबंधित है option D correct जाएगा question number 17 है 19-1 में प्राथम नोबेल प्राथम नोबेल सांति पुरुषकार विजेता हेन्री ड्यूरेंट ने की संगठन का गठन किया था तो देखी ये गठन किया था international red cross का ठीक है option D correct हो जाएगा question number 18 है पुर्वी भारत की परधान मंत्री उर्जा गंगा पर्योजना किसे संबंधित है पुर्वी भारत की परधान मंत्री संबंधित है option ये correct हो जाएगा question number 19 है हमारे सरीर में नमक की मात्रा कितनी होती है तो 0.4% जो है हमारे सरीर में नमक की मात्रा होती है दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करें चैनल पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अन रखें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सकें सबसे ज़्यादा प्रोटीन किस के दूध में होता है यह भी कुश्चन कई बार पूशा गया है बेरी इंप्रोटेंट कुश्चन तो सबसे ज़्यादा जो प्रोटीन होता है वो बकरी के दूध में होता है अप्शन B करेक्ट हो जाएगा 17-1993 में किस गौर्ना चैनल के सासन में बंगाल की अस्थाई बंदवस्त लागो की गई थे तो करेक्ट आंसर अप्शन B हो जाएगा लॉड करनवालेस के समय में लॉड करनवालेस के समय में जो है बंगाल की अस्थाई बंदवस्त लागो की गई थे इन्हीं के समय में जो है मतलब लोड कर्णवालेस नहीं जो है भारत में सीबिल सेवा का इनको जो है जनमदाता कहा जाता है इसके लाब इनको भारत में पुलिस सेवा का भी जनमदाता कहा जाता है question number 22 है इन में सेक्वानसी करवाहि सबिनाव के आंदोलन के शुरू होने की वज़ाब बनी तो correct answer option C उजायेगा डांडी यात्रा डांडी यात्रा सविनाओक्या अंदोलन के शुरू होने की वज़ा बनी डांडी यात्रा की बात करें तो 12 मार्च 1937 को ये शुरू हुई और 6 अप्राइल 1937 तक ये चली थी डांडी यात्रा डांडी मार्च में अठोतर अनवायू के साथ महात्मा गांधी ने साबरमती आश्र महांदाबाद से डांडी नवसारी जीला गुजरात तक जो है पैदल यात्रा की थी 6 अप्राइल 1937 को डांडी में अबाय ध्रोप से नमक बनाकर नमक कानून तोड़ा गया किसके द्वरा महात्मा गांधी जी के द्वरा याद रखना है 23 है नोबेल सांते पुरुषकार से सम्मानित होने वाले प्रोथम चीनी नागरिक का नाम बताई है तो पहले चीनी यात्री नोबेल पुरुषकार से सम्मानित होने वाले यह है लिव सिया ओबो जो है यह नोबेल सांते पुरुषकार से सम्मानित होने वाले प्रोथम चीनी नागरिक है माड़ी पूरी सास्त्रिय निर्त्य में प्राया भगवान डैस के कथा प्रसंगों का चित्रन होता है तो किनका होता है तो यह होता है क्रिश्न का ठीक है आंसर हो जाएगा B निमने लेखेत में से कौन सा भी कौलप सन्युक्त राष्ट के आंगों और उनके मुख्यालियों का सही यूग में नहीं है तो करेक्ट आंसर ओप्सन B हो जाएगा बिश्व स्वास्त संगठन इसका मुख्याले नियॉर्क नहीं है ठीक है इसका मुख्याले कहां पर है इसका मुख्याले जेनेवा स्विट्जर लेंड में इस देत है बिश्व स्वास्त संगठन इसके स्थापना साथ अप्रेल 1948 को की गई थी इसके अलावा बाकी यह तीनों करेक्ट है इंटरनेशनल कोर्ट अफ जस्टिस इसका मुख्या अंतराष्टिय राष्ट्र सैंच्छिडिके और बिग्यानें संस्क्रिती संगठन इसका मुख्याले पेरिस में है अंतराष्टिय परमाड़ उर्चा एजनसी इसका मुख्याले बियना में है 26 है ब्रिटिस परधान मंत्री बिष्टन चर्चिल को डैस के लिए नोबेल पुरुसकार मिला था तो ये साहिते के लिए जो है नोबेल पुरुसकार मिला था correct answer CU चायेगा Boston Churchill की बात करें तो Boston Churchill एक मात्र बրितेन के परधान मंत्री है जिसे बश्च 19.3 में Nobel पूरुषकार मिला था Boston Churchill दूतिय विश्वयूद के समय बरितेन का परधान मंत्री था 27 है सुमेलित नहीं है, 28 है, ताब बिधुद सन्यांत्रवन के अस्थान का, इन में से कौन से युग सुमेलित नहीं है, तो correct answer option B हो जाएगा, तालचर जो है ये सुमेलित नहीं है, परधान मंत्री मुद्रा योजना का क्या उदेश है, तो देखे इसका उदेश है, गैर कार्पो लगु ब्यापार छेत्र को बीतिय सहयता का प्रावधान जो इसका उदेश है, ताज महल के सजावट के लिए मुखे तक किस बस्तु तकनिक का इस्तमाल किया गया था, तो ये पिएटरा डिवरा का इस्तमाल किया गया था, पिएटरा डिवरा का इस्तमाल किया गया था, करेक्ट आंसर ओप्सन सी हो जाएगा, निमने लेखेत में से कौन से सिंधु नदे की सहायक नदे नहीं है, तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, गोमती जो है, सिंधु नदे की सहायक नदे नहीं है, सिंधु की सहायक नदिया है जेलम, चिनाव, रावी, बियाज, सतलज गोमती नदी की बात करें तो गोमती नदी शर्यू नदी की सहायक नदी है गोमती नदी उतर प्रदेश की नदी है जो गोमत ताल से निकलती है सिंदो नदी का उदगम तीबत के मानसरोवर के निकट है सानो ख्याबाब हिमनद से हुआ है जेलम नदी की बात करें तो जेलम नदी का उद्गम जमु कास्मीर के बेरिनाग या सेसनाग जील है किस परकार की मिट्टी में कापास का उत्पादन सबसे अच्छा होता है तो कापास का उत्पादन सबसे अच्छा जो है ये काली मिट्टी में होता है जिसे रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है करेक्ट आंसर यह हो जाएगा और यह सबसे अधिक महाराष्ट राज्य में पाये जाता है काली मेटी निम्नलेखेत मैं से किस ने समवाद कैमूदी अख़बार की शुरुआत की समवाद कैमूदी अख़बार की शुरुआत राजा राम मोहन राय ने किया था ठीक है आंसर हो जाएगा टी और सयोग अंदोलन के दोरान गाधी जी ने किस सम्मान को लटाया था केसरे हिंद को लटाया था ठीक है केसरे हिंद को अप्सनी करेक्ट हो जाएगा भटकल बंदरगा कहां इस्तीत है तो देखी ये इस्तीत है करनाटक में आंसर हो जाएगा भी भारत में सरवाधिक जैवब बीदता किस घाटी में पाई जाती है तो सरवाधिक जैवब बीदता जो है ये पाई जाती है सांत घाटी में और आंसर हो जाएगा, खुआ है, कॉन सा है है, लीथियम है, करेक्ट आंसर उप्शन B हो जायेगा कि सित्तों का रासाइनी गुण कौन ताय करता है तो इलेक्टरान की संख्या ताय करता है correct answer C हो जायेगा समान कारे के लिए समान बेतन भारत के संब्धान में सुनिशित किया गया है तो यह एक है राजे के नीती निर्देसक सिधान्तो कांग है ये क्या है राज्य के नीति निर्दसक सिधान्तो कांग है आंसर हो जाएगा B 41 है भारत में नियाइक पुनिरिक्षन के संकल्पना निमनांकित देश के संबिधान से ली गई है नियाइक पुनिरिक्षन के कल्पना किस देश के संबिधान से ली गई है तो निमनांकित में संसार का सरवाधिक ब्यास्त महासागर यह गर्थ कौन सा है तो यह है उत्री अट्लांटिक महासागर उत्री अट्लांटिक महासागर है अंसर हो जाएगा भी उसके बाद यहां पर हमार अगला कुश्यन है आयतन के अधार पर बिश्वकी सबसे बड़ी नदी कौन सी है आयतन के अधर पर बिश्व की सबसे बड़ी नादी कौन सी है तो यह है अमेजर ठीक है करेक्ट आंसर ऑप्शन यह हो जाएगा तो दोस्तों यह थे लूसेंट समाने ग्यान के इंपोर्टेंट है 40 प्लस कोशन आई होब कि यह वीडियो आपको पसंद आया रहेगा पसंद आते प्लेज वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों में सियर करें चैनल पनाया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानि घंटिक अनि इसाने उसे जुरूर सण कर ठीक है ताक कि जब भी मैं कोई निव वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके तो सब्सक्राइब करने बाद बेल आइकन अन रखें ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार जय हिंद जय भारत